ये आपने एक दृढ़ संकल्प ले लिया अपने जीवन का कि भाई शिक्षक बनना है, फिर तो रास्ते निकलते चले जाएंगे।
अगर कोई व्यक्ति अपना एक लक्ष्य बना करके और उसकी तरफ चलना नहीं चाहता है, उस व्यक्ति के लिए नौकरी वास्तव में नहीं है।
उसका लाइफ का गोल सेट है, उसका गोल एक एग्जाम क्वालिफाई करना नहीं है।
जनरेशन तैयार करूंगा जो मेरे विषय में आ, मेरे से अच्छा कोई नहीं पढ़ा रहा होगा।
हर इंसान इस जर्नी में, इस प्रोसेस में अलग लेवल्स पे एंटर करता है।
आदमी पढ़ाने का तो जब सोच लेता है तब से वो पढ़ाना शुरू कर देता है।
देश में नौकरियां नहीं है, ये अक्सर सर आपने कई लोगों के मुंह से सुना होगा, कई अभ्यर्थियों के मुंह से सुना होगा। जितने भी लोग शिक्षा को अपने जीवन का मकसद बनाना चाहते हैं, उनका बस ये एक ही इफ और बट रह जाता है कि देश में नौकरियां नहीं हैं।
हाँ मैम, मैं हम लोग जब जिस प्रोफेशन में हम लोग हैं, हम लोग बहुत सारे लोगों की तैयारी कराते हैं। मैं तो इस बात को इस तरह से देखता हूँ कि जब हम लोग तैयारी करा रहे होते हैं, हम सोचते हैं कि ये महीना पढ़ा लेते हैं अच्छे से, अगला महीना थोड़ा सा रेस्ट का मिलेगा, इसके बाद ये महीना पढ़ा लेते हैं तो अगला महीना थोड़ा सा रेस्ट का मिलेगा। हमें कोई महीना ऐसा नहीं मिलता कि जिसमें हम लोग जो है अपने लिए थोड़ा सा समय निकाल करके कुछ अपने लिए सोच सकें। कारण ये है कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एग्ज़ाम्स आते रहते हैं। नौकरियां नहीं हैं, ये बात एक दृष्टिकोण से तो मुझे सही लगती है। अगर कोई व्यक्ति अपना एक लक्ष्य बना करके और उसकी तरफ चलना नहीं चाहता है, जो व्यक्ति एक अपने घर के कोने में बैठ करके ये सोचता है कि कोई व्यक्ति आएगा और एक नियुक्ति पत्र लेकर के और मुझे कहेगा कि आपको जाकर के नौकरी करनी है, उस व्यक्ति के लिए नौकरी वास्तव में नहीं है। पर जो व्यक्ति ये सोचता है कि मुझे अपना एक स्तर बनाना है, मुझे Assistant Professor बनना है, मुझे किसी इंटर कॉलेज में लेक्चरर बनना है, मुझे किसी प्राइमरी स्कूल में टीचर बनना है, जी हर व्यक्ति का अपना अपना इंटरेस्ट है। वो जब अपना एक लक्ष्य निर्धारित कर लेता है तो हम जब इस लक्ष्य की दृष्टि से देखते हैं, इस लक्ष्य वाली आंख से जब मैं देखता हूँ तो मुझे तो चारों तरफ नौकरियां नौकरियां दिखाई देती हैं। नंबर हर बार जो है अलग अलग राज्यों के, अभी तो पिछले तीन वर्षों में हमने बिहार की बात करें तो इतना बड़ा नंबर जो है वो देखने को मिला, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, मतलब कोई मुझे ऐसा स्टेट दिखाई नहीं देता जहां ये बात कही जा सके कि नौकरियां नहीं हैं। बस कमी अगर दिखाई देती है देती है तो वो एक लक्ष्य और उस लक्ष्य की तरफ सीधा चलने वाली।
इंग्लिश में जैसे हमारी कहावत है, where there is a will there is a way.
सही बात।
तो नौकरियां उनके लिए नहीं है जिन पे विल नहीं है, क्योंकि जब विल बन जाती है, ये आपने एक दृढ़ संकल्प ले लिया अपने जीवन का कि भाई शिक्षक बनना है, फिर तो रास्ते निकलते चले जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
इसका मतलब है वो जितने भी बच्चे जो हमारे पास तैयारी करने आते हैं, हमसे पढ़ने आते हैं कि सर नेट क्वालिफाई करना है, जेआरएफ क्वालिफाई करना है, टीजीटी पीजीटी क्वालिफाई करना है, ऐसे बच्चों के लिए रास्ता आगे कठिन रहेगा।
लेकिन वो जो ये कहता है आके कि सर मुझे शिक्षक बनना है, टीचर बनना है, है ना, कॉलेज में पढ़ाना है या पीएचडी स्कॉलर बनना है, तो उसका लाइफ का गोल सेट है, उसका गोल एक एग्जाम क्वालिफाई करना नहीं है।
हम्म।
ऐसे लोगों को इस जर्नी में दिक्कत नहीं आती है ज़्यादा, ये हम कह सकते हैं। तो इस वक्त जितने भी हमारे व्यूअर्स भी हमें देख रहे होंगे, I think एक ये मैसेज हम सब तक सबसे पहले तो पहुंचाना चाहते हैं कि किसी एग्जाम को क्वालिफाई करने का गोल मत सेट करो, गोल सेट करो एक ज़िंदगी का।
बिल्कुल।
अपने आप को इमेजिन करो कि पाँच साल बाद आप अपने आप को ज़िंदगी में किस मकाम पे देखना चाहते हैं, कि आप कॉलेज में खड़े होकर लेक्चर दे रहे हैं या फिर आप देश के किसी प्रीमियम इंस्टीट्यूशन में एक रिसर्च स्कॉलर हैं और रिसर्च में कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं।
हम्म।
गोल सेट कर लो, अब रास्ते में जो एग्जाम आते जाएंगे वो आपको क्वालिफाई करते चले जाने हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, इसमें एक बात मैम, थोड़ा सा आपकी बात में और बात जोड़ूं मैं अगर, कुछ बनना है ये तो गोल सेट करना एक अच्छी बात है ही।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि उससे भी अच्छा होगा कुछ करना है अगर ये सेट कर लें हम लोग।
बिल्कुल।
एक Assistant Professor बनना जो है उससे भी ज़्यादा बड़ी बात ये हो जाएगी कि मैं एक विश्वविद्यालय में पढ़ा जा करके जब मैं अध्यापक बन जाऊंगा तो मैं एक ऐसे जनरेशन तैयार करूंगा जो मेरे विषय में आ, मेरे से अच्छा कोई नहीं पढ़ा रहा होगा। तो जब हम इस दृष्टि से पढ़ने लगते हैं, इस दृष्टि से सोचने लगते हैं, तो वही सफलताएं जो हैं वो हमारे चरण चूमने लगती हैं। ये बातें केवल साहित्य में, लिटरेचर में या किताबों में ही नहीं है, ये वास्तव में ऐसा होता है। और हम तो कितनी कहानी ऐसी सुनाते हैं बच्चों को यहाँ बैठ करके जो कुछ करने का दृढ़ संकल्प लेते हैं और फिर वो कर जाते हैं।
हमारे किसी भी मेगा पैक में जुड़ने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें या फिर डाउनलोड कर लें adda247 app. तो कुछ टैंजिबल पॉइंट्स पे आ जाते हैं, क्योंकि नेट की तैयारी तो हम चैनल पे कराते ही हैं, लेकिन बच्चों की एक दिक्कत जो रहती है वो यही रहती है कि वो जॉब तक कैसे हम पहुँचें, अपने गोल्स को कैसे अचीव करें।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि किस लेवल से इंसान को ये सपना देख लेना चाहिए? Because हर हर इंसान इस जर्नी में, इस प्रोसेस में अलग लेवल्स पे एंटर करता है।
हम्म।
कुछ लोग ग्रेजुएशन से क्लियर, कुछ लोगों का बच स्कूल से सपना होता है कि बड़े होकर टीचर बनना है, कुछ का ग्रेजुएशन में मन बनता है कि ये सब्जेक्ट अच्छा लग रहा है तो पढ़ाएंगे, कुछ लोग बाय डिफॉल्ट कोई मास्टर शुरू कर लेते हैं तो अब लगता है और तो क्या ही करेंगे, चलो इसी में नेट क्वालिफाई कर लेते हैं।
बिल्कुल।
तो हर किसी का एंट्री पॉइंट अलग है। ऐसे में आपको क्या लगता है आइडियल केस क्या होना चाहिए, किस माइंडसेट से आपको कॉलेज में पढ़ाई करनी चाहिए?
ये बात तो सही है कि एक कैंडिडेट, एक स्टूडेंट जो है उसे सच में उसे पता ही नहीं होता वो ट्वेल्थ में है तब वो गोल सेट करे या ग्रेजुएशन में है तब गोल सेट करे। बात तो सही होती है कि जैसे मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ, जब हम मैं कॉलेज में था, जब मैं इंटर कॉलेज में था तब मैं सोचता था कि मुझे लेक्चरर बनना है। एक इंटर कॉलेज में जो ये प्रोफेसर, ये टीचर लेक्चरर जो है मेरे सामने खड़े होकर के, पोडियम पे खड़े होकर के घंटा क्लास देते हैं, तो ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। फिर मैं जब यूनिवर्सिटी में पहुंचा तो फिर लगा कि प्रोफेसर ज़्यादा बढ़िया बात है और प्रोफेसर बनना है। तो जैसे जैसे हमारी नॉलेज बढ़ती चली जाती है वैसे वैसे हम अपने गोल तो सेट करते ही हैं। लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि पढ़ाने का जो नेचर है ना, एक चाहे वो प्राइमरी लेवल का टीचर है, चाहे वो इंटर कॉलेज में है, चाहे वो यूनिवर्सिटी में है, पढ़ाने की जो हैबिट है वो सेम है, सब में एक जैसी हैबिट है। आदमी पढ़ाने का तो जब सोच लेता है तब से वो पढ़ाना शुरू कर देता है, लेकिन गोल सेट करने की बात है तो पहली बार हमें हायर एजुकेशन की जब बात करते हैं तो ग्रेजुएशन में जाके ये बात समझ में आती है और वहीं से हमारी डीप शुरुआत भी होती है नॉलेज की जो है वो ग्रेजुएशन से शुरुआत होती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जिस व्यक्ति ने ग्रेजुएशन में अपने लिए ये गोल सेट नहीं किया है कि मुझे Assistant Professor बनना है तो वो नहीं बन पाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
जिसने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद उसे लगा कि मैं अब दो साल अपने विषय पर ऐसी कमांड हासिल कर लेता हूँ और वो किसी एग्ज़ाम को टारगेट करके जो है उस पर और आगे बढ़ता चला जाता है, तो वो वहाँ से भी कर पाता है।
राइट।
पर आइडियल कंडीशन तो वही है जो ग्रेजुएशन में चीज़ें आसान हो जाती हैं।
बिल्कुल, क्योंकि अगर आप ग्रेजुएशन में अपना सब्जेक्ट डिसाइड कर लेते हैं कि इसी में आगे ज़िंदगी बनानी है, तो पहली बात तो आपको मास्टर्स में जब एडमिशन लेना है तब आप उसके लिए एंट्रेंसेस के लिए प्रिपेयर करेंगे, तब भी वो सब्जेक्ट हो जाएगा आपका प्रिपेयर, है ना, काफ़ी स्ट्रीमलाइन तरीके से आप पढ़ाई करेंगे।
हम्म। आसान हो जाती है, मतलब हाँ, चीज़ें संकीर्ण हो जाती है, फिर आसान हो जाती है। हम्म हम्म।
एंड दूसरा ये है कि मैंने खुद सर अपने कॉलेज लेवल में मेरे प्रोफेसर्स ने हमें फर्स्ट सेमेस्टर से रिसर्च पेपर्स में, जैसे ह्यूमैनिटीज़ में जब हम कोई रिसर्च पेपर नेशनल इंटरनेशनल किसी जर्नल में सबमिट करते हैं तो एमएलए फॉर्मेट में हम सबमिट करते हैं, तो वो सारे रूल्स हमें बाकायदा से फर्स्ट सेमेस्टर में बता दिए गए थे।
हम्म। हम्म।
अब तब तो लग रहा था कि क्या सिरदर्दी है, लेकिन उसका फ़ायदा ये हुआ कि मैंने अपने कॉलेज के असाइनमेंट्स इतने ब्रिलियंट बनाए थे हमने कि मैंने उन्हीं को आगे पीयर रिव्यूड जर्नल्स में भेजा और कहीं से भी मेरा कोई पेपर कभी रिजेक्ट नहीं हुआ।
बिल्कुल। <laughs>
मेरे पास कॉलेज कॉलेज में इतने सारे नेशनल इंटरनेशनली मतलब सबमिटेड जर्नल्स थे जिनको मैं आगे यूज़ कर पाई।
हम्म।
यहाँ पे भी एक स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है, उनको लगता है कि नेट क्वालिफाई कर लिया, अब इंटरव्यू में जाके वो अटक जाते हैं, because interview में आपका एपीआई काउंट होता है और वहाँ पर मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को नहीं पता होता कि ये एपीआई काउंट कैसे होता है।
हम्म। हम्म।
तो थोड़ा एक बार इसके बारे में भी बात कर लेते हैं और स्टूडेंट्स को थोड़ा इस पर भी रोशनी डाल देते हैं।
सही बात है। अ, ये तो मतलब बहुत ही बड़ा पॉइंट है। जो अभी ग्रेजुएशन में है या पोस्ट ग्रेजुएशन में है, आपको अ, ये ह्यूमैनिटीज़ में भी है और हर फील्ड में, हर स्ट्रीम में ऐसा है कि जब हम पोस्ट ग्रेजुएशन में होते हैं तो हमारे पास एक पेपर ऑप्शनल होता है, हम उसे डिजर्टेशन भी सबमिट कर सकते हैं, हम ऑप्शन में जो है वो ना चुने। तो जैसे मैंने अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में, मेरे लिए आसान था सौ नंबर का पेपर देना और उसमें से नब्बे प्लस नंबर लेकर के आना आसान काम था। मैंने डिजर्टेशन लिखना चुना और उस समय मुझे कुछ लोगों ने कहा भी, जो साथ के लोग थे कि बड़ा कठिन काम है, क्योंकि डिजर्टेशन लिखना, उसके लिए रेफरेंस निकालना और किसी एक विषय का पूरा का पूरा डीप पढ़ लेना, स्टडी कर लेना, पूरा मतलब जो जो पीएचडी का जो रिसर्च का प्रोसीजर है वो आप मास्टर्स में जो है वो फॉलो कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। लिटरेचर रिव्यू करना सारा और बिल्कुल। हम्म। हम्म।
उसका थोड़ा सा मुझे एक नुकसान ये भी हुआ कि मेरे जो बाकी के पेपर थे उन पर मुझे थोड़ा सा कम टाइम दे के अपना इस पर ध्यान देना पड़ा।
हम्म। हम्म।
पर एक बहुत अच्छा काम ये हुआ उससे कि एक रिसर्च माइंडसेट जो होता है, चीज़ों को लेकर के मास्टर्स के बाद मुझे जब पीएचडी करनी थी, मैंने ग्रेजुएशन से, जैसे हमने अभी बात कर भी रहे थे कि ग्रेजुएशन से अगर हम अपने लिए चीज़ें सोच लेते हैं तो आसान हो जाता है।
बिल्कुल।
तो मैंने पहले से सोचा हुआ था कि पीएचडी करनी है या उससे भी आगे डॉक्टरेट इन लिटरेचर करना है, तो ये चीज़ें पहले से सेट थी, तो वो मेरा मास्टर्स का जो था वो काम आया।
हम्म।
तो ऐसे ही जब हम ये सोच लेते हैं कि मुझे Assistant Professor बनना है और उसके लिए एपीआई की ज़रूरत होती है, तो पहली बात तो ये है कि हमें चीज़ों को लेकर के जानकारी होनी चाहिए। विद्यार्थी में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आप जो देखते हैं, तो चीज़ों को ना अभी से जानना शुरू करो कि ये एग्ज़ाम है, उस एग्ज़ाम के बारे में क्या उसका फॉर्मेट है और उसके लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो जैसे एपीआई की बात की हमने, एकेडमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जो है वो टेंथ और ट्वेल्थ के नंबर जो है उसमें काउंट नहीं होते हैं, उसमें जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। ग्रेजुएशन के, पोस्ट ग्रेजुएशन के नंबर काम करते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि किसी के जो है वो एटी परसेंट से कम रह गए हैं तो वो ज़्यादा नुकसान हो गया उसको और एटी प्लस वाले को ज़्यादा फ़ायदा हो गया। वहाँ एक दो एक दो नंबर की बात होती है, दो नंबर की, एक नंबर की बात होती है।
राइट। तो दरअसल उसमें होता जैसे ये है कि आपके जितने भी परसेंटेज हैं, या तो वो ब्रैकेट बना देंगे कि इतने से इतने परसेंट वालों को इतना मार्क मिलेगा।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
दूसरा होता है पॉइंट जीरो समथिंग एक नंबर दे दिया जाता है, उससे आपको अपना परसेंटेज मल्टीप्लाई करना होता है।
हम्म। हम्म।
मान लो आपके 80% आए हैं, 85% आए हैं, जब वो पॉइंट जीरो समथिंग से मल्टीप्लाई होता है तो वो कुछ पॉइंट्स में ही नंबर मिलते हैं आपको, डिफरेंस नहीं पड़ता इतना।
जैसे यूजीसी की, हाँ, यूजीसी की जैसे बात करें, यूजीसी का जो एक दो हज़ार अट्ठारह और दो हज़ार अट्ठारह के बाद जो दो हज़ार तेईस का रेगुलेशन आया है, उसका फिक्स फॉर्मेट है कि अगर आपके मास्टर्स में एटी प्लस नंबर है, एटी प्लस परसेंटेज है आपकी, तो वो आपको पच्चीस नंबर मिलेंगे उसमें मास्टर्स के, और अगर साठ से अस्सी के बीच है तो वो तेईस नंबर हो गया है।
हम्म। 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 दे देंगे, बिल्कुल। हम्म। तो वो सबको मोर और लेस उतना ही मिलता है।
तो मतलब हाँ, बहुत ज़्यादा बच्चों के मन में ये भी रहता है कि मेरे तो ग्रेजुएशन नंबर, नंबर बहुत अच्छे नहीं है तो मुझे फ़र्क पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
मैं ये समझता हूँ एक दो नंबर की बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती है।
नहीं होती है, बिल्कुल।
होती है जब हम कंपटीशन में होते हैं, बात होती है, लेकिन आप उसको कवर कर सकते हो। आप मास्टर्स में आकर के, जैसे आपने शुरू किया था, आपने बताया कि आप अपने लिए जो लिख रहे थे पहले से, आपने रिसर्च पेपर बनाना शुरू कर दिया था पहले, चाहे वो आप उसको एक प्रैक्टिकल के रूप में लिख रहे थे, जिस भी रूप में लिख रहे थे आप, फिर बाद में वो काम किया।
हाँ, दूसरी चीज़। हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे ही हम कुछ बुक्स निकलती हैं ऐसी, जैसे किसी टॉपिक पे किसी ऑर्गेनाइजेशन ने एक बुक निकालना सोचा है, तो आप उस पर चैप्टर लिख सकते हैं, उसके नंबर मिलते हैं।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। उसके भी मार्क्स मिलते हैं, बिल्कुल।
अच्छा क्या होता है मास्टर्स में जब हम होते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज अगर नहीं भी है किसी एक फ़ील्ड की, तो हम अपने प्रोफ़ेसर के साथ मिल कर के कोई एक पेपर लिख सकते हैं।
बिल्कुल।
तो उसके नंबर दोनों को मिलते हैं, एपीआई जो है वो और बच्चे को ये भी कॉन्फिडेंस होता है कि मेरा नाम मेरे प्रोफ़ेसर के साथ एक रिसर्च मैगज़ीन में आया है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये काम कर सकते हैं हम लोग और बहुत ज़्यादा अच्छा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेमिनार्स में जाकर के जो है वो प्रेजेंटेशन देना।
बिल्कुल।
उसका केवल एकेडमिक परफॉर्मेंस की दृष्टि से ही नहीं, आपको जो कॉन्फिडेंस आता है, जो अवेयरनेस होती है, आप एक ऐसी सेमिनार में बैठे हो जहाँ 50 लोग हैं और वो अलग-अलग फ़ील्ड के एक्सपर्ट हैं। जब आप उनका रिसर्च पेपर सुन रहे हो, तो आपको आइडियाज़ जगते हैं।
राइट।
तो मैं जैसे एक काम ये करता था, मैं जब ग्रेजुएशन में था, मैं मैं एक बार मैथ्स की सेमिनार में गया, संस्कृत का व्यक्ति जो है वो मैथ्स की सेमिनार में जाके वो क्या ही समझ में आएगा।
<laughs>
पर एक पेपर वहाँ किसी ने पढ़ा जिन्होंने कंप्यूटर को जो है वो 1010 से लैंग्वेज जब उन्होंने देने की बात की तो उन्होंने वहाँ संस्कृत की बात की, कि जब पहली बार संस्कृत को जब कंप्यूटर को जो है लैंग्वेज दी गई थी, तो कैसे दी गई थी?
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे वहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली।
हम्म।
तो ये मैटर नहीं करता है कि आप किस सब्जेक्ट के हैं, मैटर ये करता है कि आपके अंदर सीखने की इच्छा है।
बिल्कुल।
मैं जो बात जहाँ से हमने शुरुआत की थी कि हमें कुछ बनने से ज़्यादा जो है कुछ करने पर कि ये मुझे करना है, तो जब हम इस पर फ़ोकस्ड हो जाते हैं तो बहुत सिंप्लीफाई हो जाती हैं चीज़ें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। एब्सोल्युटली।
तो एपीआई के लिए जैसे हमारी बात हुई, इसको कंक्लूड करते हैं तो आप लोग जो है ठीक है नंबर काम आते हैं, पर उससे किसी के नंबर कम भी है तो घबराने वाली बात नहीं है।
हम्म। बात नहीं।
रिसर्च पेपर लिखिए, अलग-अलग किताबों में जो है अपने टॉपिक पर एक चैप्टर लिखना शुरू करिए। रिसर्च सेमिनार में जाकर के जो है वो अपने वो कर सकते हैं।
हम्म।
किसी का डिजर्टेशन जो है या फिर एक ऑप्शन और होता है, आप लोग किसी बुक को एडिट कर दें।
हम्म।
जैसे हम लोग यूनिवर्सिटी में जब मैं पढ़ रहा था तो हमारे यहाँ जो मैगज़ीन निकलती थी, हम उसका पूरा रिव्यू करते थे, किसने कहीं गलती तो नहीं की।
हम्म।
छोटा-सा काम होता है वो, लेकिन जो एडिटोरियल बोर्ड में नाम आने लगता है, उसके नंबर मिलते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
किसी बुक को एडिट कर दिया आपने जो है उसके नंबर मिलते हैं। किसी ने कोई बुक लिखी है अ, उस पर आपने कोई ऐसी रिकमेंडेशन दी है अपनी, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे नंबर मिल सकते हैं हमें।
राइट, तो ये तो एकेडमिक फ्रंट पे हो गया।
हुँ।
इसके अलावा भी बहुत सारे पॉइंटर्स हैं जो एपीआई में मार्क्स ऐड करते हैं। तो उसके दो फायदे हैं, एक तो आपके एपीआई में मार्क्स भी जुड़ जाएंगे, दूसरा आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी भी उससे डेवलप होती है।
हुँ।
जैसे कि अगर आप अपने ही कॉलेज के एनएसएस या एनसीसी के मेंबर रहे हैं, आपको उसके मार्क्स मिलते हैं।
बड़ी बात है, बिल्कुल।
अब एनएसएस और एनसीसी, एनसीसी का कैडेट होना या एनएसएस के साथ मिलके उनका एक वॉलंटियर होना अपने आप में एक बहुत बेहतरीन काम है, क्योंकि वो आप ये नेशनल लेवल की हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो स्टूडेंट्स को तो मदद कर ही रही हैं, देश में भी डेवलपमेंट में और सोशियो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट में, सोशल इविल्स को रिमूव करने में ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं नेशनल लेवल पे, जिसपे सब स्टूडेंट लेवल पे सब कुछ चलता है।
मिलते हैं। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ।
And also one of the biggest organisations national level पे जो आज हमारी एग्जिस्ट कर रही हैं।
एक चीज़ और बताऊँ मैम अ, बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज़ निकलती हैं, जैसे आर्मी में एक पद निकलता है धर्मगुरु का, मतलब मैं क्योंकि संस्कृत का कैंडिडेट हूँ तो मैं जानता हूँ उसको।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो वहाँ जो लोग एनसीसी और एनएसएस से आए हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी में जब चले जाते हैं।
हम्म। प्रायोरिटी पे रखे जाते हैं, बिल्कुल।
तो ये और ये ऐसा केवल एक जगह नहीं है, ये तो मैंने एग्जांपल दिया आपको अपने सब्जेक्ट से।
मिलिट्री में भी इनफैक्ट जब आप एडमिशन अगर आप वहाँ पे अप्लाई करते हैं मिलिट्री में एंट्रेंस के लिए और आपने कॉलेज लेवल पे अगर आप एनसीसी के कैंडिडेट रहे हैं तो कहते हैं मोर और लेस मान के चलो कि आपका इंटरव्यू कहीं ना कहीं क्वालिफाई हो ही जाएगा वहाँ पे, तो वो बेनिफिट्स आपको वहाँ मिलेंगे।
हुँ। बिल्कुल हो जाएगा। मिलते हैं।
इसके अलावा हमने अभी जैसे बात की कि अगर ग्रेजुएशन से ही थोड़ा सा गोल सेट हो जाए तो बहुत ही बेहतर रहेगा आपके लिए, क्योंकि अगर आप मास्टर्स लेवल में यूनिवर्सिटी टॉपर हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उसका तकरीबन पाँच मार्क्स आपको यूजीसी देता है, जो एक बहुत हाई स्कोर है।
हुँ। हुँ, हुँ।
क्योंकि बाकी वाले काम करके क्या है कि दो से तीन रिसर्च पेपर सबमिट करके पब्लिश करके फिर इतना मार्क बनता है। मान लो एक रिसर्च पेपर का दो मार्क मिला तो आपको तीन के छः मिलेंगे।
हुँ।
यहाँ पे अगर आप थ्रू आउट मतलब ओवरऑल टॉपर रहे हैं, गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं, तो सीधा पाँच मार्क्स वहाँ पर मिल जाते हैं।
हुँ।
तो कुछ बच्चे मुझसे दरअसल ये पूछने भी आते हैं, मैं उनको प्रैक्टिकल एडवाइस देती हूँ यहाँ पे कि मैम मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, नेट क्वालिफाई करना है, Assistant Professor बनना है, कि एक तो बहुत ही देश की बेहतरीन यूनिवर्सिटी से पढ़ने का मौका मिल रहा है कि एक यूनिवर्सिटी है उसके अंदर अस्सी कॉलेज अफिलिएटेड है, या तो मैं वहाँ से पढ़ूँ, मेरे घर के पास भी एक यूनिवर्सिटी है, मुझे वहाँ से भी मौका मिल रहा है, आप बताओ क्या करूँ। तो मैंने कहा आप मुझे ये बताओ कि अगर आपका गोल हंड्रेड परसेंट Assistant Professor बनने का ही है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि जो आपके घर के पास वाली यूनिवर्सिटी है वहाँ एडमिशन ले लो। उसका रीज़न ये वहाँ कॉम्पिटिशन कम है, बच्चे कम होते हैं, पढ़ाई आप अपनी एक्स्ट्रा लेवल पे करते रहिए, वायबल है, क्योंकि आप वहाँ बड़े आसानी से यूनिवर्सिटी टॉपर बन सकते हैं, आप बड़ी आसानी से वहाँ एनसीसी एनएसएस में एडमिशन ले सकते हैं, आप अपने दस से पंद्रह मार्क्स वहाँ फ्री में सिक्योर कर सकते हैं जो आपके एपीआई को स्ट्रेंथन करेगा।
हुँ। प्रैक्टिकली ये ज़्यादा काम करता है। हुँ। बिल्कुल।
इसी के साथ साथ अगर आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे आपने किसी गेम्स में पार्टिसिपेट किया जहाँ पे आपको मेडल मिला हुआ है या आपके पास स्टेट नेशनल लेवल का स्पोर्ट्स का कोई सर्टिफिकेट है, उसके भी बेहतरीन मार्क्स आपको दिए जाते हैं। तो ये कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर्स हैं जहाँ पे भी आपको एक्सेल करना है, ना कि सिर्फ आप अपने एपीआई में मार्क्स जोड़ लेंगे पर आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट और होलसम पर्सनालिटी डेवलपमेंट में भी ये बहुत मदद करेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। सही बात है, बिल्कुल।
तो ये तो बात हो गई एपीआई की, और नेट कैसे क्वालिफाई करना है इस पर तो हम नहीं करेंगे चर्चा, क्योंकि ये तो हम दिन रात यूट्यूब पे करते ही हैं।
<laughs> मैम अ, <clears throat> इसमें एक पॉइंट और मेरे मन में आ रहा है, उस पे बात करते हैं हम लोग।
हम्म।
जैसे एक बड़ा अ, बहुत कॉमन सी आवाज़ सुनने को मिलती है जो स्टूडेंट्स की तरफ से कि जैसे हम भी बात करते रहते हैं कि आजकल जो UGC NET का जो लेवल है वो हर बार का पेपर पहले वाले से हमें थोड़ा सा ज़्यादा कठिन लगता है, अलग भी लगता है,
हम्म। बिल्कुल, और अलग भी है, एक को देख के अगला नहीं प्रिडिक्ट कर सकते हैं।
<coughs> नहीं प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो पर इसको नेगेटिव जब बच्चे देखते हैं इसको नेगेटिविटी से देखते हैं कि हमारा जो है वो एक नंबर से या एक क्वेश्चन से जो है हमारा जेआरएफ रह गया है या नेट रह गया है।
हम्म।
इसमें मैं पॉजिटिव दृष्टि से जब इसको देखता हूँ तो मुझे एक पॉइंट ऐसा भी लगता है कि जब हमें UGC NET हर बार हर बार हर बार डीप पढ़ने की मोटिवेट कर रहा है, आदत डाल दे रहा है कि इतना डीप जा कर के पढ़ो, अपने विषय को जो है वो करो, तो क्या ये हमें आगे का रास्ता आसान नहीं कर देता है?
आदत दे रहा है।
आप कैसे क्या सोचते हैं?
बिल्कुल सर। हमारे किसी भी मेगा पैक में जुड़ने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें या फिर डाउनलोड कर लें adda247 app.
इस पर?
सर मैं बिल्कुल यही मानती हूँ कि आपके फॉर्मेटिव ईयर्स में आप जितनी ज़्यादा कड़ी मेहनत कर लेंगे, आने वाले वक्त में चीज़ें उतनी ही आसान होंगी।
बिल्कुल।
एक उसका रीज़न ये भी है कि हम आज जिस ईरा में हम नाइन्टीज़ बॉर्न हैं, ठीक है, अभी क्या है जो बच्चे two thousand, two thousand plus borns हैं, जिनके साथ हम कल को जॉब में कंपटीशन में रहेंगे, यही वो बच्चे हैं जो हमारे हमसे कंपटीशन में भी रहेंगे आगे।
हम्म। हम्म।
मान लीजिए कोई आज पीएचडी कर रहा है और अब से 4-5 साल बाद जॉब सिक्योर करना चाहता है, उसके कंपटीशन में डायरेक्टली वो फ्रेशर आ जाता है जो टू थाउजेंड्स बॉर्न है।
हाँ, बिल्कुल आ जाता है।
ये बच्चे हमसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी समझ रहे हैं, हमसे ज़्यादा क्विक विटेड है, हमसे ज़्यादा तेज़ है, हमसे ज़्यादा हमसे ज़्यादा मार्क्स भी सिक्योर कर रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ, हर तरह से।
हमारे टाइम में उतने मार्क्स नहीं देते थे स्कूल कॉलेज में जितने आज बच्चों को मिल रहे हैं।
बिल्कुल।
तो अगर वो प्रैक्टिकल फ्रंट पे देखा जाए तो आपका कंपटीशन भी आने वाले टाइम में हार्ड होता चला जाएगा। तो क्यों ना आज से हम अपनी पर्सनालिटी में और अपनी प्रिपरेशन में ये एक आइडिया इनकॉर्पोरेट कर लें कि खुद के लिए जितनी चीज़ें आसान डिफ़िकल्ट कर लें उतना बेहतर है। प्रिपरेशन लेवल में हायर से हायर स्टडी करो, जो नहीं समझ आता है उसको उठाओ, उसको पढ़ो, वहाँ अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करो। चाहे एक टॉपिक को समझने के लिए 4 टीचर्स की वीडियो देखनी पड़ रही है।
सही बात है।
मैं तो मैं तो अपनी क्लास में हमेशा बोलती हूँ कि अगर आपको लग रहा है एक टॉपिक मैं बेहतर नहीं समझा पा रही हूँ, कोई दूसरा टीचर बेहतर समझा रहा है मुझसे, तो जाओ उसके पास।
देखना चाहिए, बिल्कुल देखना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल देखना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब का प्लेटफॉर्म ही आपको एक ऐसा मिला है जहाँ पे फ्री में आप इतनी सारे नॉलेज के सोर्सेज को अवेल कर सकते हैं, तो क्यों ना किया जाए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बिल्कुल मेरा भी यही मानना है सर कि अम, हर वक्त हर दिन खुद को बेहतर करने का एक जज्बा होना चाहिए। ज-, जिस दिन वो भूख मिट जाएगी, है ना, उस दिन खत्म, खत्म हो जाएगा ये आदमी।
हाँ, उस दिन हम खत्म हो जाएगा आदमी, मतलब जो है वो आगे की जर्नी जो है वो वो एक तरह से हम उस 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 रा, उस रास्ते पर है ही नहीं हम, हमारा ट्रैक चेंज हो गया है फिर ये।
बिल्कुल। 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 और मैं जैसे आपने भी पीएचडी में एडमिशन लिया कुछ सालों पहले, <clears throat> मैंने भी कुछ सालों पहले गवर्नमेंट जॉब के लिए मैं ट्राई कर रही थी, एग्जाम्स दे रही थी। आज अगर मुझे कोई बोल दे फिर से उस प्रोसेस में घुसना है तो मैं खुद 2 मिनट एक सेकंड थॉट दूंगी इस बात पे कि मुझे भी लगेगा नहीं तो शायद आज कंपटीशन बढ़ गया है, डिफ़िकल्टी लेवल भी बढ़ गया है।
सही बात है, बिल्कुल।
तो डिफ़िकल्टी लेवल तो खैर बढ़ा ही है। अ, यहाँ से फिर वही अगला मुद्दा अब यही आता है कि फिर से वो जहाँ से मैंने वीडियो स्टार्ट की थी कि नौकरियाँ नहीं हैं, नौकरी नहीं है, तो अगर नौकरियाँ हैं तो ये पता कैसे चलता है कि कहाँ है नौकरी या कैसे <laughs> जुड़े? मुझे सर कुछ बच्चे कॉल भी करते हैं कि मैम अभी जैसे कुछ हरियाणा में बच्चे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एचपीएससी में Assistant Professor वैकेंसीज अभी आएंगी, बट कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो गया तो अभी तो कुछ नहीं हो सकता। और कई और स्टेट्स में भी ये दिक्कत अभी इस वक्त आ रही है, सब कुछ डाउट में चला गया, ड्यूबिटेबल हो गया है। तो ऐसे में प्राइवेट कॉलेजेस में भी जॉब करने का ऑप्शंस रहता है, तो बच्चे ये भी डाउट पूछते हैं कि क्या हम ज्वाइन कर लें या ना करें। उनको मैं यही सजेस्ट करती हूँ कि कर लो, क्योंकि अगर आप प्राइवेट में भी ज्वाइन करते हो उसका आपको एक्सपीरियंस काउंट होगा, कल को आपको गवर्नमेंट में जाना है वो एक्सपीरियंस आप वहाँ शो कर सकते हो।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आपके एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस के भी मार्क्स होते हैं।
हम्म।
आधे साल का पॉइंट फाइव देंगे, एक साल का वन स्कोर देंगे, महीने के हिसाब से आपका स्कोर बनता है, महीनों के हिसाब से लिटरली।
हम्म।
तो आपका क्या मानना है इसमें कि अगर आपको लग रहा है अभी कहीं गवर्नमेंट, पहली बात तो वैकेंसीज आती कहाँ है, एडवर्टाइज कहाँ होती हैं, और अगर आपको लग रहा है कि कहीं आपके ड्रीम कॉलेज, ड्रीम यूनिवर्सिटी, आपके होम स्टेट में आपको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, तो टाइम फिल करने के लिए आप क्या करें?
मैम पहला क्वेश्चन आपका है कि बच्चे को कैसे पता लगेगा?
एडवर्टाइज, राइट।
<clears throat> इसके दो तीन तरीके हैं। हमें ना थोड़ा सा पहले स्ट्रक्चर भी पता होना चाहिए कि जो वैकेंसी निकलती है कई तरह से निकलती है।
हम्म
जो यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी की वैकेंसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी अपना निकालती है, जो उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट्स का डिपार्टमेंट्स का जो है वो हर साल में, दो साल में, तीन साल में जैसे जैसे वो वैकेंसीज होती हैं वहाँ पे उस हिसाब से वो निकालते हैं और उनकी वेबसाइट पर निकलता है।
हम्म हम्म हम्म
पर कितनी यूनिवर्सिटी है और उनका कैसे पता करेंगे, इस पर भी बात करते हैं अभी। दूसरा प्रोसीजर जो है वो स्टेट्स की हम बात करें, स्टेट्स में भी दो तरह के कॉलेज होते हैं।
हम्म हम्म
कुछ जो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज होते हैं, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज का जो है वो नोटिफिकेशन अलग निकलता है।
हम्म
कुछ हैं कि जो state हाँ स्टेट के जो अपनी अ, अपने कॉलेज होते हैं, राजकीय डिग्री कॉलेज के नाम से जिसको जाना जाता है, तो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज जीडीसी के नाम से हर स्टेट में अलग अलग निकलता है, तो उसकी वैकेंसी निकलती है।
इंडिविजुअल निकाल, state public service commission, हम्म जी। हम्म
तो उसके लिए ज़्यादातर जो है वो हर स्टेट का अपना अपना एक लोक सेवा आयोग जो है, पब्लिक सर्विस कमीशन, उसके द्वारा निकलती है।
हम्म
जैसे यूपी, एक यूपी सबसे बड़ा स्टेट है, हम यूपी की अगर बात करें तो यूपी में अब तक जो वैकेंसी निकल रही थी वो लोक सेवा आयोग के द्वारा ही निकलती है दोनों तरह से।
हम्म हम्म
लेकिन अभी यूपी में ये कर दिया गया है कि एक नया आयोग बन गया है और वो प्राइमरी स्कूल से लेकर के और हायर एजुकेशन तक जो है सारी वैकेंसी वही आयोग निकालेगा।
हम्म Assistant Professor, बिल्कुल।
और लगभग लगभग देखा जाए तो सभी स्टेट्स में बीएचई पैटर्न फॉलो किया जा रहा है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसी की सरकार ज़्यादातर स्टेट्स में है, बीजेपी की गवर्नमेंट इस टाइम है, गवर्नमेंट किसी की भी हो पर इस तरह का विजन जो है वो लेकर के चला जा रहा है।
जी। हम्म हम्म राइट राइट।
नई न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गई है तो उसमें चीज़ों को इस तरह से फॉर्म किया जा रहा है कि बहुत ज़्यादा इस तरह के अलग अलग एजेंसीज ना होकर के एक एजेंसी सबको गवर्न कर रही हो पूरा पूरा।
हम्म एक एजेंसी हो। जैसे एडमिशन्स के लिए भी अब सीयूईटी का एग्ज़ाम आ गया है ताकि आपको अ, और पिछले साल 2023 में पहली बार उन्होंने पीएचडी एंट्रेंसेस के लिए भी एडमिशन्स दिए हैं, एग्ज़ाम कंडक्ट किया है।
<clears throat> बिल्कुल बिल्कुल।
अभी तो कुछ कम ही यूनिवर्सिटीज़ थी उसमें, पर धीरे धीरे करके पीजी लेवल पे भी और पीएचडी लेवल पे भी <coughs> ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ रोप इन की जा रही हैं ताकि वो उसके साथ जुड़ सके।
हम्म। हम्म।
तो मेजरली मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है इस रिगार्ड में वो ये रहा है कि एक तो जो भी आपका लोकल आपका रीजनल न्यूज़पेपर है, तो मान लीजिए जैसे नॉर्थ India में Times of India, Indian Express, the Hindu, ये तो नेशन वाइड बहुत अच्छे न्यूज़पेपर्स हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो हमारे नॉर्थ India में जैसे द ट्रिब्यून एक अखबार है जो चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली की खबर दिखाता था। वो जो ऐसे कोई रीजनल आपके न्यूज़पेपर्स हैं उनमें क्लासिफाइड्स में एड्स आती हैं। तो जो आपने एडेड कॉलेजेस की बात की और इसके अलावा जो और कुछ कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं, इनफैक्ट जो पब्लिक सर्विस कमीशन की भी जो पहली नोटिफिकेशन है वो आपके जो लोकल मेजर न्यूज़पेपर्स हैं वहाँ पे आ जाती है।
हम्म। आ जाती है।
दूसरी बात है जो आप अगेन टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाओ, मुझे जो बेहतरीन लगता है, एक तो आप हम जैसे हमारा चैनल है UGC NET Adda247, इसको सब्सक्राइब करके रखो because हम यहाँ पे भी सारी वैकेंसीज कवर करते हैं, सारी नहीं तो मेजर करते ही हैं, मैक्सिमम करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। करते ही हैं, मैक्सिमम करते हैं। हम्म।
इसके अलावा फेसबुक पे, टेलीग्राम पे ग्रुप्स बने होते हैं, PhD vacancy, assistant professor vacancy, college vacancy, तो आप इन ग्रुप्स का पार्ट बने because मैं ऐसे कई ग्रुप्स का पार्ट हूँ और हर दिन में आप मानेंगे 20 से 25 देश भर से वैकेंसी पोस्ट वहाँ आते रहते हैं।
बिल्कुल। हाँ, इतने नोटिफिकेशन कहीं कॉन्ट्रेक्चुअल निकला है, कहीं कैसा भी निकला है, वो देखने को मिलता है।
कंट्रैक्चुअल निकला है बिल्कुल। मतलब मैं अगर आज यहाँ हम मान लीजिए दिल्ली एनसीआर में अगर हम काम कर रहे हैं तो मैं इन फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू मैं कर्नाटका में किसी कॉलेज में वैकेंसी आ रही है मैं वो भी देख पा रही हूँ, मैं बंगाल में कोई वैकेंसी आ रही है उसको भी देख पा रही हूँ, राजस्थान के किसी एडेड कॉलेज की वैकेंसी भी देख पा रही हूँ।
हम्म। ये तो है ही, और वर्ल्ड वाइड भी पता लगता है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ India की ऐसी पॉलिसीज़ हैं कि अलग-अलग सब्जेक्ट के एक्सपर्ट भेजने होते हैं बाहर, तो उनकी वैकेंसीज भी जो है हमें इनसे पता लगती है।
बिल्कुल। <clears throat> जी। राइट, बिल्कुल।
तो टेक्नोलॉजी का तो खैर यूज़ है ही, इनसे हमें फ़ायदा मिलता ही है।
और फ़ायदा उठाना चाहिए, बिल्कुल। राइट।
कुछ और ऐसे भी हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स बहुत सारे इस तरह के भी हैं।
हम्म।
जब हम लोग फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर इतना टाइम बिताते हैं तो थोड़ा सर्च करके देखिए, आप Assistant Professor को सर्च करेंगे तो आपको पचास ग्रुप मिलेंगे, आप अपनी तरफ से जा करके देखेंगे तो वो भी मिलेगा।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। जी, बड़ा आसान है इनके थ्रू वैकेंसीज को इमीडिएटली टैकल करना।
हाँ। ये है। दूसरी एक बात और है, मैं थोड़ा सा इसमें मैम एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा अपनी तरफ से कि ये सब तो हुआ, ये तो एक कैंडिडेट के पास पचास हज़ार ऑप्शन है, उन पचास हज़ार ऑप्शन में जो है जो जितना ज़्यादा घुसेगा वो उतने ज़्यादा ऑप्शंस को देख पाएगा और उतना ज़्यादा चीज़ों को देख पाएगा।
हम्म। हम्म।
पर क्या होता है ना, जैसे हम हमें दुनिया में सलाह देने वाले पचास लोग हों और एक हमारा बेस्ट फ्रेंड जो हमें सलाह देता है, ऐसे ही आप यूट्यूब पर जितने भी इस तरह के पेजेस हैं या ऐसे चैनल्स हैं, पूरी तरह से दो चार दिन लग करके खूब रिसर्च करो, देखो किसने क्या क्या पढ़ाया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे मैं हम अपने चैनल से बहुत सारी जानकारियाँ देते हैं, बहुत सारे और भी चैनल हैं। आप बहुत सारे चैनल्स को देख करके फिर कोई एक ऐसा बिल्कुल एक एक ऑथेंटिक आप लोगों को Information ये है कि सब चैनल्स को देख करके फिर जो आप लोगों को लगे कि ट्रस्ट कर सकते हैं इस चैनल पर जा करके, फिर उनकी बात सुनना शुरू करो, चाहे वो हम हैं या कोई और भी है।
बिल्कुल।
अगर हमसे अच्छा कोई और कर रहा है तो वो भी उसको भी देखा जाना चाहिए। बिल्कुल, मैं तो ये मानता हूँ।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। तो जिस हाइपोथेसिस से हमने ये सेशन बिगिन किया था कि नौकरियाँ नहीं हैं, सेशन के एंड तक हम उस हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं, खारिज करते हैं।
हाँ।
<laughs> हम कह रहे हैं कि नहीं, नौकरियाँ हैं।
चलो मैम, इस पे जो है ना और एक ऐसी दलील देता हूँ मैं कि ये बिल्कुल ही रिजेक्ट हो जाएगी ये वाली बात।
जी। हम्म।
मैं बताता हूँ अभी 2024 में क्या क्या ऑप्शन है जो मेरी टिप्स पर हैं।
जी।
<clears throat> Haryana आपका स्टेट से यहाँ से शुरुआत करते हैं।
हम्म।
हरियाणा में अभी दो दिन पहले भी न्यूज़ थी आचार संहिता आने से पहले, छत्तीस सैंतीस सौ पोस्ट Assistant Professor की एक बड़ा नंबर होता है।
हम्म। बहुत बड़ा नंबर में।
ये प्राइमरी स्कूल की वैकेंसी नहीं है कि जहाँ जहाँ आप लोगों को जो है पचास हज़ार एक लाख वैकेंसी मिलती है।
जी, जी, जी। Right, right.
Assistant Professor की कहीं भी वैकेंसी देखने को मिलती है तो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ मैक्सिमम जो नंबर रहता है।
बिल्कुल, हम्म।
पर हरियाणा में जो है
सर मेरे ही सब्जेक्ट में इंग्लिश में इस बार एक्सपेक्टेड है कि तकरीबन 700 वैकेंसीज आने, बहुत बड़ा नंबर, बिल्कुल।
कितना बड़ा नंबर है अपने आप में, और एक स्टेट में तो लगभग लगभग जो छोटे स्टेट में <laughs> हाँ, यूपी ही वाला स्टेट नहीं है तो लगभग लगभग जो है वो छत्तीस सैंतीस सौ पोस्ट आपके हरियाणा में।
बिल्कुल। छोटे स्टेट में। <laughs> जी। हम्म।
और क्योंकि अभी एक चीज़ और काम करती है इसमें, लोकसभा के चुनाव हो जाएंगे, उसके बाद अलग अलग विधानसभा चुनाव भी होने हैं, हरियाणा में चुनाव होना है।
<clears throat> हम्म। हम्म।
तो चुनाव में जाने से पहले सरकार के ऊपर ही जिम्मेदारी होती है कि अपना रिकॉर्ड रिपोर्ट कार्ड सबमिट करना होता है जनता के सामने, और उसमें रोजगार बेरोजगारी जो है वो विपक्ष के द्वारा भी मुद्दा उठाया जाता है बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जहाँ चुनाव होने से पहले ये बड़ी वैकेंसी, न केवल वैकेंसी देखने को मिलेगी ये, बल्कि ज्वाइनिंग तक का पूरा प्रोसेस हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो 2024 में ये जो जून एग्जाम अटेम्प्ट दे रहे हैं आप में से बहुत सारे लोग, ये जून अटेम्प्ट देने के बाद आपके पास अगर आप नेट क्वालिफाई कर लेते हो तो हरियाणा एक बड़ा आपके पास अपॉर्चुनिटी है।
हम्म। हम्म।
यूपी में 2022 में निकली थी वैकेंसी, निकली थी 1000 से ज़्यादा वैकेंसी हैं, वो तो निकल करके उनका एग्ज़ाम होना है।
हम्म।
कोर्ट ने अभी एक ऐसा लताड़ भी लगाई थी यूपी गवर्नमेंट को लेकर के, और योगी जी ने भी इस पर कहा था पूरा अधियाचन मांग करके।
हम्म।
मुझे अगर मैं नंबर मोटा मोटा सा मैं काउंट कर पा रहा था, उस पर मैंने एक सेशन भी किया था, 1500 के आसपास और वैकेंसी, मतलब ढाई हज़ार का ऑप्शन हमारे पास यूपी अभी बनता है।
हम्म। बिल्कुल।
बिहार मैडम लंबे समय से खाली पड़ा हुआ था एजुकेशन के मामले में।
हम्म।
बिहार ने बहुत तेज़ी से अपने आप को रिफॉर्म किया है।
बिल्कुल।
गवर्नमेंट चाहे किसी भी दल की रही है, मैं उस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन बिहार ने अपने आप में लगभग चार लाख तो इंटर कॉलेज तक लेवल तक के टीचर्स को,
हम्म। 6 से 8 महीनों में ही 2 से 3 एग्जाम्स करा दिए।
मतलब पिछला एक साल जो है वो बाढ़ की तरह से जो है वो इतनी नौकरियां दिखाई दी हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और वहाँ स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए उन्होंने गाइडलाइन अपनी बना ली है।
हम्म।
जैसे ही ये सब निपटेगा, फिर बिहार में भी चुनाव होने हैं, उससे पहले पहले तो अगले एक डेढ़ साल के अंदर अंदर मुझे वहाँ दिख रहा है कि वहाँ भी वहाँ नंबर और ज़्यादा बड़ा है, चार हज़ार से ज़्यादा बड़ा नंबर वहाँ पर है।
बिल्कुल। क्योंकि स्टेट बिल्कुल, वैकेंसीज़ हैं।
बिहार, मतलब मैं अभी उत्तर भारत की बात कर लेता हूँ, मध्य भारत उत्तर भारत की बात कर लेता हूँ, तो ये एक स्टेट हमारे पास ऐसा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे एक बहुत बढ़िया स्टेट लगता है राजस्थान।
हम्म।
साल में तीन चार तीन चार वैकेंसी अलग अलग डिपार्टमेंट्स के अंडर में जो है वो निकल जाती हैं और रेगुलरली एक डेढ़ साल के अंदर जो है वो जो लोग वैकेंसी निकालते हैं, एग्जाम ले लेते हैं और पूरा ज्वाइनिंग वाला प्रोसीजर कर लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
थोड़ा सा टफ ज़रूर रहता है पेपर का लेवल जो है <laughs> क्योंकि हम लोग सॉल्व कराते हैं और चीज़ों को देखते हैं तो, पर बढ़िया है, मतलब बहुत पारदर्शिता के साथ ये चीज़ें हो जाती हैं।
बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस हैं। जी। जी, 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 बिल्कुल। अच्छा है। अभी भी जैसे हिंदी का भी Assistant Professor का हुआ है और राजस्थान में क्योंकि सेट कंडक्ट करके रिजल्ट निकाल दिए थे पिछले साल, तो अभी अ, जनवरी से मई के महीने में ये साइकिल्स में Assistant Professor के एग्जाम्स कंडक्ट कर रहे हैं।
हम्म। हाँ, कर रहे हैं।
और एमपी भी सेम पैटर्न पे चलता है। एमपी ने पिछले साल सेट कंडक्ट किया, साथ के साथ एपी एग्जाम्स कर दिए। अभी एमपी सेट की वैकेंसी भी फिर से बाहर आ गई है।
एमपी का, एमपी भी एक ऐसा स्टेट रहा है अब तक जो लगातार ये चीज़ें कर रहा है और टाइमली वैकेंसी निकालना।
बिल्कुल।
हम अभी बात कर रहे हैं केवल ये जो लोक सेवा आयोग वाली है, जो पब्लिक सर्विस कमीशन वाली है, यूनिवर्सिटी की बात भी करूंगा मैं इसमें आपको ऐड करके।
साइक्लिक पैनल में, हाँ, बिल्कुल, राइट।
अभी हम बात करें महाराष्ट्र में निकला है, सेट निकला है और उसका फिर एग्जाम होना है, वैकेंसी निकलनी है वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
बंगाल में जो है वो सेट निकला था, उसका वहाँ नौकरी निकलनी है बड़े लेवल पर।
हम्म।
कर्नाटका में सेट निकला है, जहाँ अभी सेट लिया जा रहा है।
बिल्कुल। आंध्र प्रदेश।
और, और सेट की जो अवधारणा है ना वो यही है कि कोई भी स्टेट जो है अपने यहाँ सेट का एग्जाम निकाल रहा है, मतलब ये उसकी एक्सरसाइज है वैकेंसी से पहले की, वो Assistant Professor की वैकेंसी निकालेगा।
एपी एपी निकालेगा, बिल्कुल। तो हमारे पास अभी MH SET, MP SET, Andhra Pradesh SET, Chhattisgarh SET, West Bengal ने अभी एग्जाम अपना कंडक्ट कराया ही है।
हम्म। हम्म।
अ, ए अगर हम एमपी में भी सेट अभी आ गया है।
बिल्कुल। हम्म।
इसके अलावा अगर हम Assistant Professor की बात करें तो हरियाणा में बहुत जल्द एक्सपेक्टेड है।
हम्म।
उत्तराखंड में आप शायद
उत्तराखंड में मैडम अभी है वहाँ भी नंबर, ठीक ठाक नंबर है वहाँ पे, पंद्रह सौ के आसपास नंबर वहाँ पर भी है।
वहाँ पे भी नंबर। तो उत्तराखंड में, हरियाणा में, इसके अलावा एमपी और एमएचए दोनों ही सेट कराते ही नेक्स्ट इनका स्टेप यही होगा कि एपी की वैकेंसीज अपनी फुलफिल करेंगे।
हम्म। हम्म।
छत्तीसगढ़ में मैं बात कर रही थी किसी से, वो बता रही थी मुझे कि अ, बहुत ही रेगुलर लेवल पे पीएचडी एंट्रेंसेस उनके वहाँ होते रहते हैं और उसके लिए वो सेट की रिक्वायरमेंट रहती है। क्योंकि छत्तीसगढ़ सेट की नोटिफिकेशन आते ही बहुत बच्चों के मैसेजेस आए इन ह्यूज नंबर्स कि मैम तैयारी करवाइए, तैयारी करवाइए। तो मैं सोच भी रही थी कि और किसी स्टेट से कभी इतना हमें वो पुश नहीं मिला, छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट से क्यों? तो वो कहानी फिर वहाँ समझ आई कि वहाँ पे बहुत रेगुलर लेवल पे छत्तीसगढ़ में भी वैकेंसीज रिलीज होती रहती है, एडमिशन्स होते रहते हैं।
ये जो है ना मैडम, दो स्टेट्स को लेकर के, झारखंड और छत्तीसगढ़, बिहार जैसे अपने आप को बहुत तेज़ी से आगे लेकर के आया है एजुकेशन सेक्टर में, ऐसे ही इनके दो स्टेट्स के ऊपर भी दबाव है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ की पब्लिक जो है वो गवर्नमेंट से ही एक्सपेक्ट कर रही है। जो स्टूडेंट्स हैं हमारे जो संपर्क में रहते हैं, जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, वो लोग ये बताते हैं कि बहुत ज़्यादा इसको लेकर के डिमांड भी है और उनको रिपोर्ट कार्ड यही सबमिट करना है अपना।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये कारण भी एक बड़ा है वहाँ पर, दोनों झारखंड छत्तीसगढ़ दोनों ही अपने आप को रिफॉर्म कर रहे हैं इसको लेकर के।
बहुत बड़ा है। हम्म। राइट। और इसमें एक और थोड़ा सा सजेशन हम स्टूडेंट्स को ये भी दे सकते हैं कि अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे हैं और नौकरी का टेंशन है, तो यही जिन स्टेट्स की अभी हम बात कर रहे हैं, ये वो स्टेट्स भी हैं जो टीजीटी पीजीटी वैकेंसीज में भी काफ़ी ऊपर रहती हैं और साइक्लिकली अपने एग्जाम्स कंडक्ट कराती रहती है कि पिछले दो सालों में इन्हीं स्टेट्स में हमें बेहतरीन नंबर में टीजीटी पीजीटी एग्जाम्स होते दिखे हैं।
हम्म।
तो आप पीजीटी लेवल पे भी कहीं, क्योंकि नेट की जिसने तैयारी कर ली टीजीटी पीजीटी उसके लिए बाएं हाथ का खेल है, तो अगर वो पीजीटी लेवल पे अप्लाई कर लेता है क्योंकि सेम क्वालिफिकेशंस वहाँ पे भी हैं, आप एक बार ज्वाइनिंग कर लो कहीं एज अ पीजीटी, क्योंकि पीजीटी पोस्ट पे पे स्केल भी अच्छा है काफ़ी,
हाँ बिल्कुल। एक चीज, हाँ, स्केल तो है ही और एक कॉन्फिडेंस बनता है जब आप एक सर्विस में हैं, तो ये तो बहुत बेनिफिशियल होता है मैम।
कॉन्फिडेंस बनता है, राइट, हाँ बिल्कुल। तो अब जब आपको कल को नेट क्वालिफाई, नेट आपके हाथ में, सेट आपके हाथ में, कल को आपकी पब्लिक सर्विस कमीशन कोई वैकेंसी निकालती है या कुछ होता है, आप वहाँ अप्लाई करो, इंटरव्यू में भी आपको इस चीज़ का एक इंटरव्यूअर्स की तरफ से बेनिफिट मिलेगा। अगर आप ऑलरेडी उसी स्टेट के किसी गवर्नमेंट स्कूल में पीजीटी हैं या प्राइवेट स्कूल, अच्छे स्कूल में पीजीटी हैं, वो बेनिफिट वहाँ पे भी आपको मिल सकता है, राइट।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये बिल्कुल सही पॉइंट है मैडम।
हम्म।
और एक चीज़ और इसमें बस लास्ट इसको करते हैं कि नौकरी कहाँ है, तो भाई दिल्ली जो है, जो देश की राजधानी है, एक इतना छोटा सा एरिया है और इसी में ही सत्तर से अस्सी कॉलेज जो है वो डीयू के अंडर में जो है साउथ कैंपस नॉर्थ कैंपस को मिला करके हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और अभी मैं पिछले एक साल में देख रहा हूँ मैडम, मुझे हर दूसरे तीसरे दिन हर कॉलेज का जो है वो नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आज भी अगर आप जाके देखोगे तो अभी भी दो चार दो चार कॉलेज में अभी भी ऑप्शन होगा Assistant Professor का वो भरने के लिए।
राइट।
तो जिन लोगों का नेट क्वालिफाई हो गया है वो उनको सबसे पहला काम यही करना चाहिए कि जहाँ भी वैकेंसी निकल रही है, चाहे आपको वहाँ जाना है नहीं जाना है, ज्वाइनिंग करनी है नहीं करनी है, जाइए। अगर एग्ज़ाम हो रहा है तो एग्ज़ाम दीजिए, सेट का एग्ज़ाम हो रहा है नेट क्वालिफाई करने के बाद तो भी दीजिए।
हम्म।
हम इस पर बहुत डिस्कस करते भी रहते हैं।
बिल्कुल।
तो ये एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, अपने आप को अपडेट रखना।
हम्म।
और जिस दिन जहाँ आपको, जहाँ आप चाहते हो कि मुझे यहाँ नौकरी मिल जाए, कोई चाहता है कि मुझे झारखंड में के यूनिवर्सिटी में मुझे Assistant Professor बन जाऊँ, तो उसके लिए अगर वो दिल्ली में आके उसने कोई इंटरव्यू दिया है, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में या बंगाल में जाके कोई इंटरव्यू दिया है, वो वहाँ उस दिन उसको सिलेक्शन में बहुत लाभ देगा।
हम्म। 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है और हीन भावना से नहीं, आगे बढ़ करके चैलेंज के रूप में स्वीकार करेंगे तो बहुत आसान होंगी चीज़ें हमारे लिए।
हम्म। बिल्कुल सर, बहुत ही अच्छे नोट पे, I think positive note पे हम इस आज के इस Podacst को एंड कर सकते हैं।
<laughs> हाँ बिल्कुल मैम।
और मैं अपनी सभी व्यूअर्स को बताना भी चाहती हूँ कि अवधेश सर और मैं, हम दोनों ही we both come from experience. इस चैनल को जब हमने शुरू किया था आपसे डेढ़ साल पहले, तो हमारा एक एम ये भी था कि हम सिर्फ सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स नहीं ढूंढ रहे थे इस चैनल पे पढ़ाने के लिए। आप अपनी इस चैनल पे पढ़ाने वाले सभी एजुकेटर्स की अगर मैं बात करूँ, हम सभी के सभी मैं खुद ढाई साल गवर्नमेंट सर्विस और उससे पहले सवा साल प्राइवेट कॉलेज में as an as a regular faculty पढ़ा चुकी हूँ। ढाई साल में गवर्नमेंट एडेड कॉलेज में एज एन Assistant Professor पढ़ा चुकी हूँ। अवधेश सर खुद एक पीएचडी स्कॉलर हैं, ये डॉक्टर अवधेश आप इनको बुला सकते हैं क्योंकि पीएचडी सर की रिसेंटली ही बिल्कुल कंप्लीट हो हुई है और बहुत सालों से सर ने इसके ऊपर बहुत ही बखूबी मेहनत की है। इसके अलावा आप जितनी भी और फैकल्टीज़ देख रहे हैं वो सब जे आर एफ क्वालिफाइड हैं, एम फिल स्कॉलर्स हैं, पी एच डी स्कॉलर्स हैं। तो हम, हम आपको ये जो बातें बता रहे हैं ये आप कह सकते हैं हॉर्सेज माउथ से Information आपको मिल रही है, बिकॉज अब से पिछले दो से पाँच सालों में हम लोगों ने ये जर्नी खुद के लिए भी की है। ये स्ट्रगल हमारी भी रही है, हमने उन स्ट्रगल्स को ओवरकम करके हम एक मुकाम पे पहुंचे। हमने वो अब हम टॉप से देख रहे हैं उन चीज़ों को, और आप अभी वो पहाड़ी का रास्ता चल रहे चढ़ रहे हो, हम आपको देख रहे हैं चढ़ते चढ़ते, हम आपको बता पाएंगे कि ये रास्ता लेना है, हाँ ये नहीं लेना है ये रास्ता।
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ ब्रेकर है, ये लेना है या नहीं लेना है।
तो अ, अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा तो लाइक तो ज़रूर करके जाइए, पर उससे ज़्यादा अगर ये बातों में कुछ आपको डाउट लगा या आपको लगता है कुछ और जानकारी थी जो आपको इस रिगार्डिंग चाहिए, तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना डाउट लिख के बताएं, क्योंकि फिर अवधेश सर और मैं एक और एफ ए क्यू सेशन आपके लिए लेकर आएंगे जहां आपके सवाल होंगे, हमारे जवाब होंगे, एक जनता पंचायत होगी और बहुत, अ, बिल्कुल एकदम बहुत क्लियर कंसेप्ट से आपको हम सारे सवालों के जवाब यहाँ पर देंगे, ताकि आप सिर्फ एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं करें, आप नौकरी तक भी पहुँचें और अपने जीवन, अपनी लाइफस्टाइल को, अ, बेहतरीन करें, अपने लिए एक ब्यूटीफुल फ्यूचर क्रिएट कर सकें, अपनी फैमिली को सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकें और खुद में वो कॉन्फिडेंस अचीव कर सकें जो हम आप में देखना चाहते हैं।
बिल्कुल।
तो इसी नोट पे आज के सेशन को एंड करते हैं।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल ख़त्म करते हैं और आप सबको उज्जवल भविष्य की कामना ये अड्डा परिवार की ओर से, UGC NET पूरे चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। बाकी कहीं भी आपको किसी भी जगह पर, किसी भी स्थान पर आपको आवश्यकता होती है तो हम आप लोगों के लिए खड़े हैं, हर समय, हर समय, हर दिन, हर मोड़ पर। नमस्ते।